दोस्तों, आम तोर पर माचिस की तीली को बनाने के लिए सफेद देवदार की लखडी को एक मशीन में डाल कर पतला किया जाता है और फिर लखडी की सपतली शीट को कटल की मदद से तीली के शेप में काटा जाता है ये मशीन एक मिनट में आच से दस हजार तीलियां खटती है अब एक बड़े से कंटेनर में पोटेशियम क्लोराइड, डिलेटिन टैप्शूल और फॉस्फोरस को आपस में मिला कर पैराफिन वैक्स को तयार किया जाता है इसके बाद लगडियों से बनी तीलियों के उपरी हिस्से को गर्म पैराफिन वैक्स में दुबोध दिया जाता है जिससे ये पैराफिन वैक्स तीलियों पर अच्छे से चिपक जाती है ये पैराफिन वैक्स ही रेगड लगने पर आग जलाने का काम करती है और पियसी आमेजिंग वीडियोज के लिए इस चैनल को भी सब्सक्राइब करें